नोटिफिकिशन के लिए बेल बटन दबाईए और नए वीडियो की आपडेट के लिए सब्स्क्राइब करना ना भूले तो प्लीज सब्स्क्राइब जरू करें नमस्य दोस्तों आपका स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल हिट्शाट फिल्म है आज की इस पार्ट में मैं आपको बता नहीं जा रहा हूं एक ऐसा प्रॉल्म जो मुझे इस लैप्टॉप के साथ मुझे फेस हुआ है और शायद ऐसा हो सकता है कि यह आपको भी यह यह बहुत ही नॉर्मल इशू है लेकिन कभी कभी यह थोड़ा सा दिक्कत वाला हो जाता है तो वह कैसे हम इसे फिक्स कर सकते या फिर कैसे समझे इसे यह आपको जानना जरूरी है ठीक है अब यह जो लैप्टॉप है यह डेल का इंस्पिरोन लैप्टॉप है और इसमें इशू ऐसा था कि जब यह मेरे पास आया तो यह बिलकुल लैप्टॉप और नहीं हो रहा था ठीक है तो मैंने सबसे पहले तो उसका जो बैटरी है वो बैटरी मैंने इसको इसका निकाला उसको रिसेट किया रिसेट करने के बाद चेक किया लेकिन यह और नहीं हो रहा था लेकिन जब मैंने इसका जो मुझे लगा कुछ शॉट हो गया है क्या तो मैंने शॉटिंग भी चेक किया लेकिन शॉटिंग भी नहीं था लपटॉप तो फिर मुझे थोड़ सा यह डौट हुआ कि शायद इसका जो पावर स्विच है उपावर स्विच भी खराब हो सकता है इसका रिजन है यह है कि इसका जो पावर स्विच है क्योंकि नॉर्मल हमारे जो लाप्टाप होते है डेल के तो वो जो पावर स्विच होता है जैसे मैं एक दूसरा लाप्टाप आपको दिखाता हूं जैसे अभी यह लाप्टाप है यह लाप्टाप का पावर स्विच यहा यहां पे यहां पे इसका LED होता है ठीके और यहां पे जो switch यहां पे लगा हुआ होता है इसके hinges जो मतलब जो back panel जो होता है डिस्प्ले पैनल जो होता है हमारा तो यहां पर यह लगा हुआ तो अब इस लाप्टॉप में क्या इश्यू था कि यहां पर जो यह आप सर्कुट देख रहे हो ठीके छोटा सा यह वायर से हां पर कट हो गई थी तो कट होने के बाद एक्चुली वायर भी अंदर जा चुका था तो मैंने इसे पहले बाहर निकाला ठीके मैं आप रोड़ा सा करीब लाके जाके दिखाता हूं ठीके तो मैंने इसे बाहर निकाला और बाहर निकालने के बाद यह तीनों वायर यहां पर आप देख सकते हो यह तीन कॉंटक कॉंटक पॉइंट से यहां पर तो यह तीन यहाँ पे लगी हुई थी ठीक है तो जो टूटी हुई तीन वायर थी तो यहाँ पे सर्किट पे भी मुझे यह तीनो यहाँ पे लगाना था ठीक है तो सबसे पहले दिक्कत तो यह है कि अभी यह जैसे भी यहाँ पे मैं आपको दिखाना हूँ एक रेड वायर यहाँ पे है एक औरेंज यहां पर एक ब्लैक वाइट था और इक ब्लैक था थीक? तो सबसे पहले तो आपको this ऍमझना पड़ेगा कि ए 3 वाइर हे किस चीज के तो इसमें क्या होता है? जो ग्राउंड है वो款 है, जो बीच वाला होताय। आफ एलेडी के लिए पर दिख्कत नहीं मतलब इसको कैसे सॉल करना है कि सबसे पहले तो आपको इस सर्कुट पर ग्राउंड चेक करना है मतलब जैसे अभी यह गॉल्डन ग्राउंड हो गया यह ग्राउंड हो गया तो मैंने मल्टिमिटर से क्या किया एक प्रोब यहां पर लगाया और दूसरा प जाहाँ पर मुझे बजर आया तो वो डिटेक होआ हमारा ग्राउंड ठीक है और बाके दोनों फिर एक एलेलेका था ऊज्टर मिला जाहां पर लगाया और दूसरा प्रोब यहां पर मैंने लगाके देखा तो जहां पर मुझे पावर स्वीच का सम्क्राइक्ड मिला जहां बजर लगा तो by default जो तीसरा था वो LED खा था तो बहुत ही simple था detect करना तो यहाँ पर मैंने अभी यह तीनों वायर जो है sold मैंने कर दिये और sold करने के बाद मैं आपको दिखाता हूं कि यह जो है मैं अभी यहाँ से on करता हूं इसे आप देख सकते हो यहाँ पर यह on हो गया है दिखें यह जो है on हो गया है ठीक है तो देखो हमने जो bias reset किया ठीक है क्योंकि यहाँ पर मैंने मदरबूर का जो इसका बैटरी था वह भी निकाल के देखा था तो फिर आपको ऐसे आए गाई यहाँ पर आपको एफटो में जाके सब set करना होता है मतलब डेट टाइम जो भी है setting जो है वह हमें set करना होता है और set करने के बाद यह जो है हमारा जो लाटप है वह अच्छे से वापस से काम करने लग जाएगा ठीक है तो अभी लाटप तो ओन हो गया है तो बस मुझे यह दिखाना था आपको बताना था कि यहाँ पर switch होने के कारण पाउर switch होने के कारण क्योंकि डिस्प्ले पैनल जो है हम यहाँ पर लगाते हैं खोलते हैं तो ऐसे situation में यहाँ पर यह वायर जो है वो कट भी हो सकता है ठीक है तो नेक्स टाइम हम आप हमेशा ध्यान में रखिए अगर डेर कंडिशन में आपके पास यह laptop आता है तो सबसे पहले थोड़ा सा स्विच का भी आप पहले देखा देख लो क्योंकि यहां पर खोना भी बहुत ही आसान है क्योंकि यह प्रेस्टिंग होने के कारण आप यहां से निकाल के यह चेक कर सकते हो वायर बराबन है या नहीं ठीक है मैं उमिद करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्ली इस वीडियो को लाइक करें शेर करें हमारे इस चानल को सब्सक्राइब करें और देखते रही है हिट शोट फिल्म थैंक यू